दोस्तों आज के वीडियो में हम बताएंगे कि आप hero fincorp से पर्सनल लोन कैसे अप्लाई कर सकते हो और उस लोन अमाउंट को कैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। दोस्तों hero fincorp बहुत ही बड़ा ग्रुप है, आपने उसकी बाइक या स्कूटी तो देखी होगी। अब यही कंपनी दोस्तों हमें लोन भी प्रोवाइड करती है। दरअसल दोस्तों मैंने इसके ऊपर एक और वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन ये वीडियो में मैं आपको डिफरेंस प्रोसेस बताऊंगा, क्योंकि hero fincorp की बहुत सारी एप्लीकेशन है मार्केट में, इनमें से अलग अलग तरीके आपको लोन मिलती है। तो आज मैं दोस्तों दूसरे तरीके से आपको लोन अप्लाई करना और उस लोन अमाउंट को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने तक का प्रोसेस बताने वाला हूं। तो अगर आप भी hero fincorp के यूजर हो और आप भी यहाँ पर लोन लेना चाहते हो तो ये वीडियो पूरा जरूर देख लो, आपको भी यहाँ पर बड़ी अमाउंट की लोन मिल सकती है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये video pasand aaye तो एक लाइक जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाली इसी तरीके से न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप भी hero fincorp से लोन लेना चाहते हो और आप प्ले स्टोर में hero fincorp सर्च करोगे ना, तो आपके सामने दो से तीन एप्लीकेशन आएगी। इसमें से आपको सही एप्लीकेशन ही डाउनलोड करना है, जो है ये पहले वाले। इसका आप लोगो देख लीजिए, यही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। इस एप्लीकेशन की हम रेटिंग की बात करें तो 3.4 की रेटिंग है और 5 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पर हम इसकी डिटेल देखें तो एक RBI registered NBFC approve company है, जिनके थ्रू ही लोन प्रोवाइड करती है, और इसकी एनबीएफसी है hero fincorp खुद ही। अब यहाँ पर हम लोन की बात करें तो पचास हज़ार रुपया से लेकर तीन लाख रुपया तक की लोन यहाँ से आप ले सकते हो, जिसमें छः महीने से लेकर छत्तीस महीने का टेन्योर मिलेगा। मिनिमम पच्चीस परसेंट से लेकर मैक्सिमम पैंतालीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा एज पर योर एलिजिबिलिटी, और 2.5% तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर लोन की सारी डिटेल बताई हुई है, वो आप अपने हिसाब से देख लेना। मैं यहाँ पर एक एक चीज़ दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। मैं यहाँ पर आपको मेन मेन चीज़ दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप एक सैलरीड सिटीजन होने चाहिए और एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए। अगर आप एक सैलरीड पर्सन हो तो विदाउट सिबिल स्कोर आपको यहाँ पर लोन मिल जाती है। उसके अलावा आपकी मिनिमम उम्र इक्कीस ईयर होनी चाहिए और आपकी मिनिमम मंथली अर्निंग पंद्रह हज़ार रुपया होनी चाहिए। ये अर्निंग आप चाहे सैलरीड पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों में से किसी भी कैटेगरी में से आती हो कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको यहाँ पर एक बैंक स्टेटमेंट शो करना होगा जिसमें आपकी मिनिमम सैलरी पंद्रह हज़ार रुपया आती होनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर लोन का एग्जाम्पल वगैरह दिया हुआ है, अब वो आप अपने हिसाब से देख लेना। तो चलें दोस्तों अब हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर लोन अप्लाई करने का सारा प्रोसेस आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले इस एप्लीकेशन का कुछ इंस्ट्रक्शन बताया हुआ है, तो हमें इस साइड में स्क्रॉल करना है और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी और यहाँ पर सबसे पहले हमसे मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। यहाँ पर स्क्रीन ब्रेक हो जाएगी तो यहाँ पर दोस्तों हमें सिर्फ मोबाइल नंबर एंटर करना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड की जाएगी, वो यहाँ पर हमें एंटर करनी है और वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। तो हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा और हम पहुँच जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो बताया गया है कि यहाँ से आप तीन लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो मात्र कुछ ही मिनट के अंदर।
और आपकी ये एप्लीकेशन हंड्रेड परसेंट सिक्योर है। तो अब यहाँ से दोस्तों हमें लोन अप्लाई करना होगा, तो उसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन है गेट नाउ, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने लोन अमाउंट आई है, यहाँ पर हमें लोन अमाउंट चूज करनी है कि हमें कितनी लोन की ज़रूरत है। हालांकि हम यहाँ पर जितनी भी चूज करेंगे उतनी हमें मिलेगी नहीं, फिर भी हमें यहाँ पर कोई एक अमाउंट चूज करनी होगी। तो यहाँ पर हम पचास हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपये में से कोई भी अमाउंट चूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक काम करते हैं, छोटी अमाउंट चूज करते हैं, यानी कि पचास हज़ार रुपया यहाँ पर हम चूज करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारी लोन अमाउंट आ जाएगी और यहाँ पर इंटरेस्ट बताया गया है कि पच्चीस परसेंट तक इंटरेस्ट पर यहाँ पर हमें लोन मिलेगी, लेकिन ये फाइनल अप्रूवल नहीं है। आपके एलिजिबिलिटी पर तय होगा कि आपको कितना इंटरेस्ट देना होगा, इससे ज़्यादा भी हो सकता है और इससे कम भी हो सकता है। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर हमारी एक लोन अमाउंट रहेगी और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई फॉर लोन, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक पॉपअप विंडो आएगा जिसमें हमारे स्टेप बताया है कि आगे हमें क्या क्या स्टेप कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर बताया गया है कि इजी तीन स्टेप में यहाँ से आप लोन ले सकते हो। पहले स्टेप में आपको पर्सनल डिटेल देनी होगी, उसके बाद आपको बैंकिंग डिटेल और केवाईसी करना होगा और लास्ट में आपको रीपेमेंट और ई साइन एग्रीमेंट करना होगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली गेट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर हम गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर एक्सेप्ट पर क्लिक करके परमिशन को अलाउ कर देना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब सबसे पहले यहाँ पर हमसे बेसिक डिटेल पूछेगा, तो यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर हम कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों इन्होंने हमारे पैन कार्ड से ऑटोमेटिक से हमारा एड्रेस ले लिया है, तो हमारे सामने दो एड्रेस आ चुके हैं। हमें यहाँ पर चूज करना है कि क्या यही एड्रेस हमारा है, अगर है तो यहाँ पर हमें एज it is रहने देना है, अदरवाइज हमारा एड्रेस कोई और है तो हमें यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर टिक करके यहाँ पर हमारा कोई और एड्रेस दे देना है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमारी कुछ एडिशनल डिटेल फिल है जो कि मैं ऑलरेडी फिल करके रखा हूँ, जिसमें यहाँ पर हमारा फादर का नाम एंटर करना है, मदर का नाम एंटर करना है, जेंडर सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे और ऑप्शन है जिसमें हमारा ऑक्यूपेशन टाइप सिलेक्ट करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। उसके बाद हमारी इंडस्ट्री टाइप सिलेक्ट करनी है, इस पर आप क्लिक करके आप कौन सी इंडस्ट्री में वर्क करते हो वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने कंपनी का नाम एंटर करना है और यहाँ पर आपकी मंथली इनकम एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम फटाफट से ये सारी डिटेल फिल करके नेक्स्ट करके आपको मिलते हैं। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर हम नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमसे बैंकिंग डिटेल पूछेगा, तो बैंकिंग डिटेल में अब यहाँ पर दोस्तों हमें इनकम वेरीफाई करनी होगी। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर हमें अकाउंट चूज करने का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर हमें चूज करना है कि क्या आप सैलरीड अकाउंट देना चाहते हो या कोई अदर अकाउंट देना चाहते हो जिसमें आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो। तो इनमें से जो भी हो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी बैंक चूज करनी है कि किस बैंक में आपका अकाउंट है। बैंक सिलेक्ट करने के बाद आपके बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी ऑटोमेटिक से ही सेंड किया जाएगा। वो यहाँ पर दोस्तों हमें फिलअप करना है। जैसे ओटीपी फिलअप करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमारी बैंक की सारी डिटेल आ जाएगी। तो हमें इस पर कुछ नहीं करना है, सिंपली प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। अब यहाँ पर हमें थोड़ी देर वेट करना है तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों हमारी बैंक डिटेल वगैरह वेरीफाई होगी, हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारा कुछ यहाँ पर चेक होगा और अभी हमें यहाँ पर तुरंत ही बता दिया जाएगा कि हम यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं है। अगर लोन लेने के लिए एलिजिबल हो गए तो तुरंत ही हमें एक लोन अमाउंट मिल जाएगी। जैसे कि आप हमारे केस में देख सकते हो दोस्तों, मैं जिस बाइक का लोन अप्लाई कर रहा हूँ उसे यहाँ पर पूरे दो लाख रुपए तक की लिमिट मिल चुकी है और यहाँ पर टेन्योर भी 48 मंथ का मिला है। तो इस तरीके से अगर आप एलिजिबल हो गए तो यहाँ पर आपको भी लोन मिल जाएगी। हालांकि मैं यहाँ पर जिस बाइक का लोन अप्लाई कर रहा हूँ एक सैलरीड पर्सन है और उसकी मिनिमम सैलरी पैंतीस हज़ार रुपया है, तो यहाँ पर उसे आसानी से लोन मिल चुकी है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड कैटेगरी में भी आते हो और आपकी मिनिमम इनकम पंद्रह हज़ार रुपया भी है तो भी आपको यहाँ पर लोन मिल सकती है। हो सकता है इससे कम अमाउंट की लोन मिले, लेकिन मिलेगी ज़रूर अगर आप एलिजिबल हो गए तो। लेकिन हाँ, एक और मैं बात बताना चाहूँगा कि आपका सिविल स्कोर थोड़ा बहुत अच्छा होना चाहिए, यानी कि पॉजिटिव में होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर ये दो लाख रुपए की लोन एफ को मिली है, नीचे यहाँ पर लोन अमाउंट बताई हुई है कि पी अप्रूव लोन यहाँ पर मिली हुई है। अब नीचे बताया गया है कि यहाँ पर अब लोन लेने के लिए कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कुछ ही घंटे के अंदर ये लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में पहुँच जाएगी और बहुत ही कम इंटरेस्ट पर यहाँ पर हमें लोन मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पर हमें जितनी लोन अमाउंट और जितने टेन्योर के लिए लोन चाहिए वो सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड विद सिलेक्ट लोन, तो सिंपली उस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे उस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमसे कुछ डिटेल पूछेगी, जिसमें यहाँ पर आप देखोगे तो हमारे लोन को सिक्योर करने के लिए हमें यहाँ पर एक इंश्योरेंस लेना होगा और यहाँ पर दोस्तों लोन लेने के लिए इंश्योरेंस लेना कंपलसरी है या इसका प्रोडक्ट भी हमसे चिपका रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे केस में देखोगे तो दो हज़ार सात सौ पैंतीस रुपया यहाँ पर इंश्योरेंस लिया जा रहा है और यहाँ पर कब तक ये इंश्योरेंस चलेगा वो भी बताया हुआ है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारी लोन को इंश्योरेंस करने का मतलब यह होता है कि बाई चांस अगर हमें कुछ हो जाता है तो ये लोन का पैसा हमारी फैमिली वाले को ना चुकाना पड़े। यहाँ पर इतना पैसा हम एक्स्ट्रा यहाँ पर चुका देते हैं तो अगर हमें कुछ हो जाता है और हम यहाँ पर लोन नहीं चुकाते तो हमारी फैमिली वाले पर प्रेशर नहीं आएगा, ये इंश्योरेंस कंपनी वाले हमारी लोन की अमाउंट चुका देंगे। तो एक तरीके से देखो तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है, तो ये तो हमें यहाँ पर दोस्तों देना ही होगा। इंश्योरेंस देने के बाद यहाँ पर हमारी नॉमिनी की डिटेल देनी होगी। तो नॉमिनी की डिटेल में सबसे पहले हमारा नॉमिनी का नाम यहाँ पर एंटर करना है, जेंडर यहाँ पर सिलेक्ट करना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है और यहाँ पर रिलेशनशिप सिलेक्ट करना है कि आप जिसे भी नॉमिनी रखना चाहते हो वो आपको क्या लगता है। उसके बाद उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर फटाफट से सारी डिटेल फिल कर लेते हैं। सारी डिटेल फिल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक किया तो हमारी लोन की सारी डिटेल हमारे सामने आ गई है, जिसमें हमारी लोन आईडी, हमारी टोटल लोन अमाउंट, कितना इंटरेस्ट लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट पर यहाँ पर ये लोन मिल रही है। और यहाँ पर दोस्तों हमारा ईएमआई वगैरह सारा कुछ यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, ये सारा कुछ देख के यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर बैंक की डिटेल देनी होगी और ई साइन एग्रीमेंट करना होगा, जैसे कि हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से हमारे बैंक अकाउंट से कट जाए। उसके बाद जैसे ई साइन एग्रीमेंट कर लेते हैं तो ये लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में डिसबर्समेंट हो जाते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप बड़ी अमाउंट की लोन लेना चाहते हो तो फिनकॉर्प एप्लीकेशन की तरफ आ सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलो दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।